नमस्कार, City Post live के इस विशेष पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। हर रोज हम किसी न किसी को लेकर आपके सामने आते रहते हैं। कभी कोई नेता होता है, कोई अभिनेता होता है, लेकिन इस बार उन नेता, अभिनेता और राजनीतिक दलों की सफलता के पीछे जो एक अभिनेता छिपा हुआ है उसको लेकर आ रहे हैं। जी हाँ, एक ऐसे पीआरओ जनसंपर्क करने का कड़ी है रंजन, उनसे मिलवा रहे हैं। तो रंजन को तो आप जानते ही होंगे, पहचानते भी होंगे। कौन ऐसा पार्टी है जो रंजन को नहीं पहचानती, कौन ऐसा मीडिया घराना है जो रंजन को नहीं जानता। तो बचपन से इस क्षेत्र में काम करके रंजन ने अपनी एक अलग पहचान बनाई है। तो सबकी पहचान बनाने वाला रंजन क्यों गुम रहे? रंजन, आपका स्वागत है सिटी पोस्ट के स्टूडियो में।
Thank you, thank you भैया।
आप बताइए कि आप इतना दिन से पीआर कर रहे हैं कंपनियों के लिए, राजनीतिक दलों के लिए, ये शुरुआत कब से की और कितना स्ट्रगल करना पड़ा?
मेरी शुरुआत भैया 2004 में हुई थी। रवि किशन जी की एक फिल्म रिलीज हुई थी सैया हमार। उस टाइम में वो हाजीपुर आए थे। हाजीपुर में उस टाइम में हिंदुस्तान में रिपोर्टर था और उन्होंने मुझे काम दिया कि मेरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करा दो। मैं करा दिया, उनका कवरेज अच्छा हुआ तो बोले कि तुम मेरे साथ बॉम्बे चलो, तो हम भी चल दिए उनके साथ बॉम्बे। और उसी समय से मेरी ये शुरुआत हो गई। और मुझे इस लाइन में कुछ ज़्यादा मेहनत इसलिए नहीं करना पड़ा क्योंकि सभी लोग मेरे परिचित थे, तो उस परिचय का फ़ायदा मिला और सभी लोगों ने मेरा सहयोग दिया। जो भी पटना के मीडिया कर्मी थे सब लोगों का सहयोग मिला, तो धीरे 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 आगे बढ़ते चले गए।
यानी आपने फिल्म से पीआर का काम शुरू किया और पहुंच गए राजनीतिक दलों तक। राजनीतिक दलों तक कहाँ से ब्रेक मिला?
राजनीतिक दलों में एक दिन अचानक मुझे फ़ोन आया कि एक नेता का पीआरशिप करना है, आप फलाने होटल आ जाइए। मैं वहाँ पहुँचा तो सामने बैठे हुए थे सांसद पप्पू यादव जी। बोले कि मेरा पीआर करना है। तो शुरू में तो मुझे काफ़ी दिक्कत हुआ कि भाई कहाँ फिल्म क्षेत्र और कहाँ पॉलिटिक्स, लेकिन सभी मीडियाकर्मी परिचित ही थे, तो धीरे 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 मैं सीख गया और उनका भी काम संभाल लिया। उसके बाद लाइन लग गई तो फिर कर, टीम बढ़ाया और काम करते चला गया।
आज की तारीख में आपकी टीम कितनी बड़ी है रंजन, और कितने लोगों का पीआर बड़ी?
अब अभी मेरे साथ 12 लोगों की टीम है और फिल्म में तो लगभग लगभग चाहे रवि किशन हो, मनोज तिवारी हो, खेसारी लाल यादव हो, अवधेश मिश्रा हो, दिनेश लाल यादव निरहुआ हो, जो भी हैं, लगभग लगभग 80% लोगों का काम तो मैं ही कर रहा हूँ। इसके अलावा पॉलिटिक्स में भी 3-4 लोग हैं, जैसे सन ऑफ मल्लाह मुकेश सहनी, सांसद पप्पू यादव और 2-3 लोग भी हैं।
लेकिन आप बताइए कि इतने पार्टियों के आप पीआर करते हैं, इतने जो हीरो हैं उनका पीआर करते हैं तो उनमें कभी आपस में नहीं होती है कि भैया मेरा भी आप पीआर कर रहे हैं, मेरे विरोधी का भी कर रहे हैं?
नहीं, अब मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि इधर का बात उधर, उधर का बात रंजन कभी नहीं करता है। और मतलब एक विश्वास मेरे ऊपर बना हुआ है लोगों का, तो उस उसका फ़ायदा हमको मिलता है। और
क्या आपका विजन है, किस मुकाम तक अपनी कंपनी को पहुंचाना पीआर का?
अब मेरा अभी मुकाम नंबर दो तक पहुंचाना है, क्योंकि नंबर एक ऑलरेडी है बिहार में, तो मैं चाहूँगा कि पहले मेरा नंबर दो पहुंच जाए, फिर मैं उनको टक्कर दूंगा।
तो आप आपका जोर ज़्यादा राजनीति पर रहेगा या फिल्म पर?
दोनों ओर, क्योंकि मेरा टीम बिल्कुल अलग अलग काम करता है। छः लड़कों की टीम फिल्म पे है, छः लड़कों की टीम पॉलिटिकल पे है।
आज सही अनुभव बताना कि मज़ा किस में आता है, फिल्म का पीआर करने में या राजनीतिक दलों का?
सच पूछे तो राजनीतिक दलों का करने में मज़ा आता है, क्योंकि नई नई चीज़ सीखने को मिलता है और पहचान उसी से मेरा बढ़ा। तो राजनीतिक क्षेत्र में काम करने में बड़ा मज़ा आता है और फिल्म में अब एक रूटीन बन गया है, तो उस रूटीन वर्क में ही चलना पड़ता है।
तो इतने राजनीतिक दलों के लिए आपने पीआर किया तो कहीं आपका एम राजनीति में जाने का तो नहीं है?
नहीं, अभी फिलहाल भैया नहीं है राजनीति में जाने का, लेकिन मैं बता दूं कि मैं एक जगह का मुखिया भी हूं, लेकिन वो अनायास ऐसे ही बन गया गया था कि सब जगह लोग जानते हैं मुझे, गांव में ही लोग मुझे नहीं पहचानता है। तो गया नामांकन भरा, संजोग से वहाँ लोगों ने मुखिया बना दिया, तो अभी मैं वह भी काम कर रहा हूँ।
तो आप मुखिया भी हैं और कई राजनीतिक दलों के पीआर भी करते हैं और फिल्मों के तो करते ही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल भैया।
तो रंजन जी, आपको ढेर ढारी ढेर सारी शुभकामनाएं, आपका पीआर कंपनी आगे बढ़े। तो आपने देख लिया रंजन के कई रूप हैं। रंजन को आप जानते होंगे कि फिल्मों के पीआरओ हैं, यानी जो भी बड़ी बड़ी फिल्में आती हैं भोजपुरी की खास तौर पर, उनके पीआर का काम यही देखते हैं। लेकिन जो बड़े बड़े राजनीतिक दल हैं उनका भी पीआर देखते हैं और इनको तो मज़ा फिल्म से ज़्यादा अब राजनीति में आने लगी है। आपको भी आती होगी, क्योंकि अब इंटरटेनमेंट चैनल से ज़्यादा आप न्यूज़ चैनल देखते हैं, क्योंकि इंटरटेनमेंट चैनल से ज़्यादा इंटरटेनमेंट आपको न्यूज़ चैनल में मिलता है। उस, उसी तरह से रंजन को फिल्म से ज़्यादा आनंद पॉलिटिक्स में मिलने लगा है। तो आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए। हमारे यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया अब तक तो कर लीजिए, तभी तो रंजन जैसे लोगों को ला, लाएंगे आपके सामने। अगर आप में से भी कोई ऐसे लोग हैं जिन्होंने संघर्ष किया है, इस मुकाम तक पहुंचे हैं, उनकी स्टोरी दुनिया के सामने नहीं आई है, तो हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम ज़रूर आपको लाएंगे। नमस्कार।